हलो फ्रेंड्स मैं हूँ अनामिका वेलकम टू माई चैनल वोच शाला आज जो मैं रस्पी आप के लिए लेके आई हूँ वो है चाइनीज रस्पी स्वीटन सार वेजीज के साथ हाका नूडल्स ये बहुत सारे वेजीज के साथ बनाई जाती है हेल्दी है बच्चों के बेल आइकन को प्रेस करी जिससे मेरे चैनल के सारे नोटिफिकेशन्स आपको आसानी से मुलते हैं तो चलिए बनाना स्टाट करते हैं सबसे पहले हम वेजीज काट लेते हैं करते हैं करते हैं आइए अब वेजीज के लिए सॉस बना लेते हैं करते हैं आइए अब वेजीज करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं मैंने यहां कुछ मसाले लिए हैं जिससे आप homemade Chinese five spice मसाला बना सकते हैं और Chinese की दूसरी रेस्पीज में भी आप ट्राई कर सकते हैं अब हमें नूडल्स बॉइल करने हैं नूडल्स हमें जादा नहीं पकाना है इस बात का खास ख्याल रखें क्योंकि आगे चलके भी हमें फ्राई करना है नूडल्स को नूडल्स में हम रिफाइन डॉयल को इस्तुमाल करेंगे जिससे की वो आपस में चिपके नहीं आए अब हम वेजिस प्राई कर लेते हैं कि आए प्र को èिसे की आए में कि प्राई ओे़ बीध कि आए अर जिए और यह आँ आगे झावेष कि आङ मैंने यहां नमक और चीनी इसलिए जाला है जिससे वेजी पख भी जाए और इसका कलर चेंज भी ना हो हम इसका जाला है जाला है जाला है जाला है झाल झाल स्वेटन सार वेजिस बन के तयार है आएए अब हम नूडल्स को फ्राई कर लेते हैं झाल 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 तो लीजिए गाइस बन के तयार है स्वेटन सार वेजिस के साथ हाका नूडल्स आई होप कि आज की रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो प्लीज लाइक करिए शेर करिए और सब्सक्राइब करना ना पहलेगा तेंक यू